नमस्कार, मैं हूं चंद्रकांता राजपुरोहित और आप सभी का एक बार फिर स्वागत करती हूं अपने YouTube channel C K R kitchen में। तो आइए फिर आज बनाते हैं हम होली की स्पेशल गुजिया। तो आज हम सूजी और ड्राई फ्रूट की गुजिया बनाएंगे जिसमें हम बिल्कुल भी मावे का यूज़ नहीं करेंगे। तो मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो ये एक कप मैंने ले लिया है मैदा। मैदा में हम देसी घी का मोइन डालेंगे। तो यहाँ पे आप घी का यूज़ करें तो बेहतर है, तो गुजिया आपकी अच्छी खस्ता और टेस्टी बनेगी। तो ये दो बड़े चम्मच मैंने देसी घी डाला है। तो अच्छे से इसको हम मसल लेंगे हाथों से एकदम, ताकि जो मैदा है उसमें अच्छे से मोइन लग जाए। अब इसकी मुट्ठी बांध के हम देखेंगे तो ये इस तरीके से बंधना चाहिए, तभी जो आपका मोइन है वो इसमें बराबर होगा। तो अगर कम होता है, नहीं बंध रहा है मैदा, तो फिर आप थोड़ा सा और इसमें घी डाल सकते हैं। तो अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम हल्का सा सख्त इसका मैदा लगा के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, अगर मैदा आपका लूज़ होगा तो फिर गुजिया आप डीप फ्राई करेंगे तो फिर उसके ऊपर थोड़े थोड़े बबल्स आने शुरू हो जाएंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये मैदा हमने तैयार कर लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने गूंथा है। इससे भी थोड़ा सा अगर आप सख्त रखें तो ज़्यादा अच्छा है। मेरा जो मैदा है वो थोड़ा सा लूज़ हो गया था। तो अब हम गुजिया की स्टफिंग तैयार करेंगे। तो ये है नारियल का बूरा, जो कि मैंने घर पे ही इसको कद्दूकस करके तैयार किया है। हाफ बाउल के करीब है। आप चाहे तो जो डेसिकेटेड कोकोनट आता है, रेडीमेड नारियल का बूरा, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको हम हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, बस हल्का सा करेंगे आधे मिनट के लिए। और इसी पैन में हम थोड़ा सा घी डालेंगे और इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेंगे हल्का सा। तो ये हमने ड्राई फ्रूट ले लिए हैं। तो इसमें मैंने ले ली है ये खसखस, मगज के बीज हैं थोड़े, कि किशमिश है, किशमिश को हमने थोड़ा कटिंग कर लिया है चाकू से। काजू है उनको भी मैंने कटिंग कर लिया है। ये चिरौंजी ले ली है मैंने थोड़ी सी, और ये है पिस्ता की कतरन, और एक चम्मच के करीब है खसखस के दाने। तो आप अपने हिसाब से इसमें और भी ड्राई फ्रूट शामिल कर सकते हैं, जैसे कि पिस्ता की कतरन है, अखरोट को भी आप बारीक बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। तो जो भी आपको पसंद है वो ड्राई फ्रूट आप इसमें मिक्स कर सकते हैं अपने हिसाब से।
तो इनको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे घी में। इससे क्या होगा कि जो इसका स्वाद है वो बेहतर हो जाएगा और खसखस और जो मगज के बीज है वो हल्के से फूल जाएंगे, तो ज़्यादा टेस्टी लगेगी गुजिया और इनकी जो सेल्फ लाइफ है वो भी बढ़ जाएगी। तो इनको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, हल्का सा कलर ले ले और जो खसखस और मगज के बीज है वो फूल जाएंगे। तो बस ये हमने निकाल लिया है इसको भी नारियल के भूरे के साथ। और उसी पैन में मैंने दो चम्मच देसी घी डाल के और हाफ बाउल के करीब बारीक वाली जो सूजी आती है रवा, वो डाल दिया है। तो यहाँ पे मेरा कैमरा थोड़ा बंद हो गया था तो वो क्लिप इसमें नहीं आया है। तो ये आप दो से ढाई चम्मच के करीब देसी घी डाल लें और उसमें हमने ये हाफ बाउल सूजी को ऐड कर दिया है। तो मीडियम फ्लेम पर लगातार इसको चलाते हुए हमको भुनना है। तो घी थोड़ा कम लग रहा था तो एक छोटी चम्मच मैंने और डाल दिया है। तो इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भुने। धीमे धीमे आंच पर भुनी हुई सूजी अच्छे से भुनती है। तो एकदम गोल्डन कलर आ जाए तब तक इसको हमको भुनना है। तो घी अपने हिसाब से अगर आपको कम लगता है तो थोड़ा आप इसमें और मिला सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे मैंने इसको गोल्डन कलर आ जाए तब तक भून लिया है। तो ये सूजी हमारी रेडी है भुनकर। गैस हमने बंद कर लिया है और सूजी को हमने ठंडा कर लिया है गैस को बंद करने के बाद। तो अब ये नारियल का बूरा और जो ड्राई फ्रूट्स है वो भी हम इसमें डाल के थोड़ा इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। गैस यहाँ पे बंद है और पैन भी हमने ठंडा कर लिया था। तो पैन में हमने इसको इसलिए डाला है ताकि वो अच्छे से आपस में मिक्स कर सकें हम। तो ये सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इस तरीके से आप एक बार गुजिया ज़रूर बनाएं, बहुत ही शानदार बनती है, बहुत ही सस्ते में, बहुत ही फटाफट आसान विधि से बन जाएगी। बिल्कुल भी हमको किसी भी तरीके के मावे वगैरह की इसमें ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है। तो अब हम इसमें चीनी मिलाएंगे। तो ये चीनी को मैंने मिक्सी में पीस के पाउडर बना लिया है और जितना मीठा आप खाते हैं उसके हिसाब से डाल लें। तो मैंने यहाँ पे लगभग तीन से चार चम्मच डाला है। एक बार मिक्स करके आप स्टफिंग को टेस्ट करके भी चीनी को ज़्यादा कम कर सकते हैं। जितना आप मीठा खाते हैं उतना अपने हिसाब से आप डाल लें। तो अब ये मैंने डाल दी है। तो इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे ताकि पूरी स्टफिंग में जो है शक्कर का जो पाउडर है वो मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे चीनी को पीस के डाला है। आप चाहे तो जो बूरा शक्कर आती है, बूरा शक्कर जो पिसी हुई आती है वो भी आप इसमें मिला सकते हैं। देखिए बहुत ही अच्छे से हमने इसमें पिसी हुई शक्कर को मिक्स कर लिया है। तो अब इसको हम दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं।
और अब हमने जो मैदा लगा के रखा था वो भी हमारा सेट हो गया है। दस से पंद्रह मिनट आप इसको रेस्ट दें। तो यहाँ पे क्या है कि मैंने जो मैदा रखा था उसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग गया था, पच्चीस से तीस मिनट, तो उससे ही थोड़ा सा लूज़ हो गया है क्योंकि मुझे बीच में कोई काम आ गया था तो मैंने इसे ढककर छोड़ दिया था। तो यहाँ पे अगर मैदा आपका थोड़ा सा भी लूज़ होता है तो फिर जब आप डीप फ्राई करते हैं गुजिया को तो फिर उसमें बबल्स आने शुरू हो जाते हैं। तो आप ध्यान रखें कि दस से पंद्रह मिनट ही आप मैदा को रेस्ट दें। तो अब मैंने मैदा को चार हिस्सों में चार पार्टीशन कर लिया है। और अब इससे हम जिस तरीके से पूरियां बनाने के लिए हम लोइयां कटिंग करते हैं वैसे कटिंग करके रख लेंगे, ताकि फिर हमें गुजिया बनाने में ज़्यादा टाइम ना लगे, फटाफट से हम बना सकें। तो ये मैंने रोल बना लिया है और अब चाकू की सहायता से हम कटिंग कर लेंगे। तो बस जिस तरीके से हम पूरी बनाते हैं उसी साइज़ का आप उससे थोड़ा बड़ा या उसी हिसाब से आप कटिंग कर लें। जितनी बड़ी आपको गुजिया बनानी है उतना ही आप पेड़ा तैयार करें। तो ये मैंने एक लोई ले ली है, उसको थोड़ा स्मूथ कर लिया है और अब इससे हम पूरी बेलेंगे। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि गुजिया के लिए जो पूरी आप बेल रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा मोटी ना हो और बहुत ज़्यादा पतली भी ना हो, तो मीडियम थिक की पूरी आपको बेलनी है। और पूरी के साइड में आप उंगली की सहायता से थोड़ा पानी लगा लेंगे ताकि जो हमारी गुजिया है वो अच्छे से चिपक जाए, कढ़ाई में जाके खुले ना। और अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। तो ये मैंने लगभग डेढ़ चम्मच के करीब डाला है, तो बहुत ज़्यादा भी ना भरें वरना इसके खुलने के चांसेस हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब भरा है। तो अब इसको हम फोल्ड करके हल्का हल्का उंगली से इसको प्रेस कर देंगे और जो कांटे वाला चम्मच आता है उससे इसको हम दबा देंगे तो इससे ये अच्छे से चिपक भी जाएगा और इसमें बहुत ही अच्छी डिज़ाइन बन जाएगी। तो आपके पास अगर गुजिया मेकर नहीं है तो फिर बहुत ही आसानी से आप इस तरीके से गुजिया बना के तैयार कर सकते हैं। और वैसे गुजिया मेकर बहुत ही इजीली किसी भी शॉप पर या फिर ऑनलाइन मिल जाते हैं। तो ये देखिए, तो आप इसको पीछे की तरफ भी इसी तरीके से कांटे से निशान लगा लें, आप दोनों तरफ ही लगा लें तो ज़्यादा सुंदर दिखेगा। तो ये देखिए मैंने सारी गुजिया बना के तैयार कर ली है और इनको थोड़ी सी हम हवा लगा लेंगे पाँच मिनट के लिए ताकि फिर इसको डीप फ्राई करने में आसानी रहे।
तो ये मैंने ऑयल डाल दिया है कढ़ाई में और यहाँ पे ऑयल को एकदम हाई आपको टेम्परेचर पर गर्म नहीं करना है। तो एक मैदा का बॉल डाल के हम देखते हैं। तो ये देखिए ये फ्राई होना शुरू हो गया है। तो इतना ही गर्म हमको ऑयल रखना है, वरना जो आपकी गुजिया है वो तुरंत ही ऊपर से सिक जाएंगी और अंदर से बिल्कुल कच्ची रह जाएगी। मैदा को डीप फ्राई होने में टाइम लगता है और मैदा को बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे डीप फ्राई करना होता है। तो ये देखिए लगभग ये फिफ्टी परसेंट हमारा ऑयल गर्म हो गया था। तो इसमें हमने सारी जो गुजिया है वो जितनी इजीली हम उलट पलट सके उतनी हमने कढ़ाई में डाल दी है। तो आप अपनी कढ़ाई के साइज़ के हिसाब से उसमें गुजिया को ऐड करें और मीडियम फ्लेम पर हम इनको एक तरफ से थोड़ा सा कलर आने देंगे और फिर हम इनको पलटेंगे। तो ये देखिए, तो एक तरफ से इनको सिकते हुए लगभग ढाई से तीन मिनट हुए हैं। तो अब इनको हम पलट लेते हैं। तो ये देखिए मेरा जो मैदा है वो हल्का सा सॉफ्ट हो गया था, तो ये गुजिया में बबल्स दिख रहे होंगे आपको। तो आप अपना जो मैदा लगाएं तो उसका पूरा ध्यान रखें, थोड़ा सा सख्त मैदा लगाएं और उसको दस से बारह मिनट से ज़्यादा का रेस्ट ना दें। तो अब इस तरफ से भी बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर अच्छे से थोड़ा सा गोल्डन लाइट कलर आ जाए उतना डीप फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट इसका कलर आ गया है। तो अब इनको हम निकाल लेते हैं। तो इनको डीप फ्राई करने में जल्दबाजी आप ना करें, एक बैच को कम से कम छः से सात मिनट भी आपके लग सकते हैं। तो आप इनको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर उलट पलट करते हुए अच्छे से डीप फ्राई करें। और अब इन गुजिया को आप एक खुले बर्तन में बिल्कुल ठंडा हो जाने तक, रूम टेम्परेचर पर आ जाने तक इनको ठंडा करें और फिर आप किसी एयर टाइट डिब्बे में इनको भरें। अगर आप गर्म को भर देंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी, इनका जो क्रंच है वो नहीं रहेगा। तो ये आप ज़रूर ध्यान रखें। ये देखिए ये परफेक्ट हमारी सूजी ड्राई फ्रूट गुजिया बनके रेडी हो गई है। तो बस इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी डीप फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ ध्यान रखें कि एक बैच डीप फ्राई करने के बाद तेल काफ़ी तेज़ गर्म हो जाता है, तो फिर उसमें आप गुजिया एकदम ना डालें, वरना फिर ये ऊपर ऊपर से फटाफट सिक के अंदर से कच्ची रह जाएंगी। दूसरे बैच में तेल को थोड़ा सा फिर से आप ठंडा कर लें, हल्का सा ठंडा होने के बाद में आप गुजिया को ऐड करें और फिर मीडियम फ्लेम पर उसी तरीके से आप इनको उलट पलट करते हुए अच्छे से गोल्डन कलर आ जाए, खस्ता हो जाए, तब तक डीप फ्राई करें। तो ये देखिए मैंने इसमें स्पैचुला का यूज़ नहीं किया है, कढ़ाई को ही थोड़ा सा हिला दिया है ताकि अच्छे तरीके से जो है गुजिया हमारी डिप हो जाए ऑयल में, क्योंकि तुरंत हमने गुजिया डाली है वो काफ़ी सॉफ्ट है, तो चम्मच का यूज़ करेंगे तो फिर वो फट जाएंगी।
और एक भी गुजिया अगर आपकी फट जाए गलती से भी तो फिर पूरा ऑयल आपका ख़राब हो जाता है स्टफिंग की वजह से, तो ये आप अच्छे से ध्यान रखें थोड़ा। तो ये देखिए बहुत ही शानदार गोल्डन कलर आ गया है। तो अभी गुजिया हम निकाल लेते हैं। मुझे थोड़ा सा हल्का सा डार्क कलर पसंद है तो मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा डीप फ्राई किया है। अगर आपको हल्का सा वाइटनेस पसंद है तो फिर आप हल्का सा कम डीप फ्राई कर लें इसको। तो ये देखिए हमारी परफेक्ट होली की ड्राई फ्रूट सूजी की गुजिया बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही आसानी से हमने इसको बना के तैयार किया है। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।